नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel CSC Yojana में। दोस्तों आज की वीडियो बात करेंगे आप अपना passport किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के टाइम में बहुत ही जरूरी डॉक्यूमेंट है passport. चाहे आपने अपना एड्रेस प्रूफ में डॉक्यूमेंट देना हो या फिर आपने डेट ऑफ बर्थ का कोई प्रूफ देना हो तो आप passport इजीली दे सकते हैं। बहुत ही मान्य डॉक्यूमेंट माना जाता है passport. तो आपको किस प्रकार से ऑनलाइन passport apply करना है, कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे इस वीडियो में। तो passport के लिए सबसे पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और ऑनलाइन ही इसको फीस पे करनी होती है। और उसके बाद दोस्तों आपको एक अपना नजदीकी जो भी आपको ऑफिस लगता है passport ऑफिस, वहां की डेट लेनी पड़ती है। उसी डेट को आपको वहां पर विजिट करना पड़ता है, अपनी वेरिफिकेशन करवानी पड़ती है। वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपका बाई पोस्ट आपके घर के पते पर जो passport है सेंड कर दिया जाता है। इस प्रकार से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो।
तो लीजिए दोस्तों, हम आ चुके हैं अपने ब्राउज़र में और इसमें दोस्तों हमने टाइप किया है passport सेवा, ठीक है। ये हम टाइप करके सर्च करेंगे। उसके बाद जो ऑफिशियल वेबसाइट आती है इसे हम ओपन करेंगे और ये दोस्तों गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको इस पर भी आ जाना है। और सबसे पहले दोस्तों आपको अपना यहाँ पे एक अकाउंट बनाना है, अकाउंट क्रिएट करना होगा। इसके लिए दोस्तों आप न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। आपने इसमें पहले से अकाउंट बना रखा है तो आप यूजर लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। तो हम यहाँ पे न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद सबसे पहले तो आपको अपना नज़दीकी जो भी आपका passport ऑफिस लगता है वो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। तो हम यहाँ पे अपना चूज़ कर लेते हैं, जैसे हम यहाँ पे अपना चंडीगढ़ चूज़ कर लेते हैं, ठीक है। आपको अपने अकॉर्डिंग चूज़ करना है, आपको जो भी passport ऑफिस लगता है नज़दीकी, ठीक है। और उसके बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम एंटर करना है, उसके बाद आपको लास्ट नेम एंटर करना है या सर नेम एंटर करना है, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे चूज़ कर लेनी है कैलेंडर के माध्यम से। और उसके बाद आपको अपनी मेल आईडी यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। अगर दोस्तों आप अपनी मेल आईडी को ही यूज़र लॉगिन आईडी रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज यहाँ पे नो पे क्लिक करके जो लॉगिन आईडी है वो अलग से प्रोवाइड कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आपको अपना पासवर्ड यहाँ पे चूज़ करना होगा। उसके बाद पासवर्ड को कंफर्म करेंगे। उसके बाद आता है हिंट क्वेश्चन। इसमें दोस्तों आप अपना कोई भी हिंट देने के लिए क्वेश्चन चूज करेंगे, उसका आंसर यहाँ पे बताएंगे। इन फ्यूचर अगर दोस्तों आप अपना पासवर्ड आईडी भूल जाते हैं तो आप हिंट के माध्यम से अपना आईडी पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप अपना कैप्चा जो आपको यहाँ पे शो होता है वो कैप्चा फिलअप करके रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। रजिस्टर पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से कंफर्मेशन का मैसेज आ जाता है। दोस्तों इसमें एक डेट दिखाई जाती है। इस डेट तक आपको जो आपकी मेल आईडी आपने दी है वहाँ पर जो लिंक आता है वहाँ पे लिंक पे आपको क्लिक करके अपना आईडी को एक्टिवेशन करना होता है। अगर आप उस डेट तक नहीं करते तो आपका ये लिंक एक्सपायर हो जाता है। तो इस प्रकार दोस्तों आपकी मेल आईडी पे जो लिंक आता है वो आप उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो आपकी मेल आईडी आपने रजिस्ट्रेशन करते समय दी थी वही आपको यहाँ पे मेल डाल देनी है। उसके बाद आपको सिंपली सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस प्रकार दोस्तों आपका यहाँ पे अकाउंट क्रिएट हो चुका है, सक्सेसफुली आपका अकाउंट एक्टिवेट हो चुका है। अब दोस्तों आप क्लिक है लॉगिन पे क्लिक करेंगे और अपना आईडी और पासवर्ड डाल के अपने अकाउंट को सबसे पहले इसे लॉगिन करेंगे, ठीक है।
ये तो हो गया दोस्तों सिटीज़न के लिए, जो अगर आप आम नागरिक हैं उनके लिए, उनको अपना यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करना होता है, उसके बाद ही आप इसे लॉगिन कर पाएंगे और अपना passport अप्लाई कर पाएंगे। अब दोस्तों बात आती है अगर आप एक CSC VLE हैं तो आपको किस प्रकार से अपने CSC से लॉगिन करना है और किस प्रकार से आपको passport अप्लाई करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने जो CSC पोर्टल पे आना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना है passport. Passport सर्विस सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको passport ऑफिस सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी जो भी आपको ऑफिस लगता है नज़दीकी, ठीक है, वो आपको यहाँ पे चूज़ करके उसके बाद आप गो टू passport सेवा पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो passport सेवा का पोर्टल होता है वो अपनी आईडी से यानी कि CSC आईडी से लॉगिन हो जाता है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे, अप्लाई फॉर फ्रेश passport, इस पर आपको क्लिक कर देना है क्योंकि हम यहाँ पे एक नया फ्रेश passport अप्लाई कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है click here to fill online application form, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे फ्रेश passport चूज़ करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे नॉर्मल चूज़ कर देंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे 36 पेज और 60 पेज आते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पे 36 कर देंगे, 36 बहुत पेज रहते हैं। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद दोस्तों हमारे सामने ऑप्शन आता है यहाँ पे फर्स्ट नेम का, आपको अपना फर्स्ट नेम यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद अगर आपका कोई लास्ट नेम है तो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, अदरवाइज इसे खाली छोड़ देंगे। उसके बाद ऑप्शन आता है जेंडर का, आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ करना है मेल फीमेल। और उसके बाद ऑप्शन आता है आपको कोई और नाम से भी जाना जाता है तो आप यस पे क्लिक करेंगे और अपने जान नाम की जानकारी प्रोवाइड कर देंगे। अगर आपको एक ही नेम है तो आप सिंपली नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद ऑप्शन आ जाता है यहाँ पे नेम चेंज का, आपने नेम चेंज किया है तो आप यस पे क्लिक करेंगे और अपने नेम की जानकारी प्रोवाइड कर देंगे, अदरवाइज आप इस पर नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आता है डेट ऑफ बर्थ का, उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे चूज़ कर लेनी है कैलेंडर के माध्यम से। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है कि आपका जन्म इंडिया में हुआ है या इंडिया से बाहर हुआ है। तो अगर आप इंडिया में ही हुआ है तो आप यहाँ पे नो पे क्लिक करने देंगे। अगर आपका इंडिया से बाहर हुआ तो आप यस पे क्लिक करेंगे और अपने जो बाहर की जो कंट्री है उसका नाम बताएंगे। तो अब हमारे सामने ऑप्शन आता है प्लेस ऑफ बर्थ का, तो हमारा आपका बर्थ कहाँ पे हुआ आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लेंगे। और उसके बाद आता है स्टेट का ऑप्शन, आपको चूज़ करना है आपकी कौन सी स्टेट है, उसके बाद आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, उसके बाद आपका मैरिटल स्टेटस, आप सिंगल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, ठीक है। और उसके बाद ऑप्शन आता है सिटीजन ऑफ इंडिया, तो हम यहाँ पे बर्थ पे रह रहे हैं तो हम यहाँ पे बर्थ पे सेलेक्ट रहने देंगे। उसके बाद आपका कोई पैन कार्ड है तो आप यहाँ पे बता सकते हैं, अदरवाइज भी खाली भी छोड़ सकते हैं। अगर आपका वोटर कार्ड कार्ड है तो आप बता सकते हैं, अदरवाइज खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है एम्प्लॉयमेंट टिप्स टाइप का, इसमें आपको बताना है कि आप क्या करते हैं, अनएम्प्लॉयड हैं, आप स्टूडेंट हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, ठीक है। आपको अपने कोड यहाँ पे चूज़ कर लेना है, आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या फिर कुछ भी है, ठीक है, आपको अपने अकॉर्डिंग से चूज़ कर लेना है। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है कि आपके पेरेंट्स गवर्नमेंट सर्वेंट है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में है, तो आप यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप इस पर नो पे क्लिक कर देंगे।
उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है एजुकेशन क्वालिफिकेशन का। तो इसमें दोस्तों आपको अपनी एजुकेशन की डिटेल बतानी होगी, जिसमें दोस्तों आप ग्रेजुएट हैं या फिर सेवन्थ पास हैं, टेंथ पास हैं या फिर प्लस टू पास हैं, ये आपको अपने अकॉर्डिंग चूज़ करनी होगी। जैसे ही आप यहाँ पे चूज़ करेंगे तो आपका जो यहाँ पे नीचे ऑप्शन है नॉन ई का, ये ऑटोमेटिक येस नो में कन्वर्ट होता रहेगा, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नो पे आ जाएगा। अगर आप ग्रेजुएट करते हैं तो आपका येस पे आ जाता है, ठीक है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप यहाँ पे एक ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक here, इस पर क्लिक करके इसमें अच्छे से पढ़ सकते हैं कि आप किस कैटेगरी में आते हैं, नॉन ई सी आर में आते हैं या फिर ई सी आर में आते हैं। वैसे तो दोस्तों आपको यहाँ पे जैसे आप अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल सेलेक्ट करेंगे तो वो आपको अपने ऑटोमेटिक चूज़ हो जाता है, तो आपको इसको नहीं छोड़ छेड़ना, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे और उसके बाद आप एग्री पे टिक करेंगे और सेव माई डिटेल पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है फैमिली डिटेल का। इसमें आपको अपने फादर का नेम बताना है और उसके बाद आपको अपनी मदर का नेम बताना है। सबसे पहले आप अपने फादर का नेम एंटर करेंगे, उसके उनका कोई लास्ट नेम है तो आप जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, आप चाहे तो इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आप अपने जो भी गार्जियन हैं उनका नेम भी यहाँ पे जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। उसके बाद आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद हमारे सामने आता है परमानेंट एड्रेस का डिटेल। तो आपको सबसे पहले आपको यहाँ पे नो पे सेलेक्ट रहने देना है। तो उसके बाद आपका जो कंप्लीट एड्रेस है, ठीक है, वो आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। और उसके बाद आता है विलेज का नेम, ठीक है, उसके बाद आता है स्टेट का नेम, आप कौन सी स्टेट से हैं। उसके बाद आप डिस्ट्रिक्ट का नेम, आप कौन सी डिस्ट्रिक्ट से हैं। और उसके बाद आता है पुलिस स्टेशन, आपको कौन सा पुलिस स्टेशन लगता है, ठीक है, आपको गाँव से हैं, आपको कौन सा लगता है या फिर आप शहर से हैं, आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपका पिन कोड, एरिया कोड आपको एंटर करना है। उसके बाद आपको अपना जो मोबाइल नंबर है, एक्टिव मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना होगा। उसके बाद आपको अपनी मेल आईडी यहाँ पे एंटर करनी है, ठीक है। और उसके बाद आता है इन परमानेंट एड्रेस अवेलेबल, आपका परमानेंट एड्रेस क्या है, ठीक है, आप जो जिसकी जानकारी ऊपर प्रोवाइड कर रहे हैं आपका वही परमानेंट एड्रेस है, तो आप सिंपली यस पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है कि आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस सेम है, तो आप यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज अलग अलग है तो आप नो पे क्लिक करेंगे और उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद आपको simply save and my detail पे क्लिक कर देना है। डिटेल सेव हो चुकी है। उसके बाद आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ऑप्शन आता है इमरजेंसी कॉन्टैक्ट का। तो आपको इमरजेंसी में किसका कॉन्टैक्ट देना चाहते हैं उसके आपका यहाँ पे नाम लिखना है, उसका कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे लिखना है, उसका आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है, उसकी मेल आईडी और टेलीफोन नंबर भी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। उसके बाद आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है यहाँ पे passport की डिटेल्स का। इसमें वही जानकारी देनी है जिन्होंने पहले passport अपना अप्लाई किया था और किन्हीं कारणवश उनका होल्ड में हो जाता है या फिर किन्हीं कारणवश उनका passport नहीं बन पाता, तो उसकी यहाँ पे डिटेल्स आ जाती है। तो आपको यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है और अपना यहाँ पे certificate number, issue number, date of expiry आप यहाँ पे जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। आप इसके आप सिंपली नो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे पास इसकी कोई डिटेल अवेलेबल नहीं है तो हम यहाँ पे डिटेल नोट अवेलेबल पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमने पहले यहाँ पे do you have apply passport but not issue, ठीक है, हमने passport apply किया तो इशू नहीं हुआ तो आप यस पे क्लिक करेंगे, क्या रीज़न है वो बताएंगे, तो अगर हमने passport apply नहीं किया, हम फ्रेश passport apply कर ले तो हम यहाँ पे सिंपली नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद हमारे सामने आती है टर्म एंड कंडीशन की। यहाँ पे दोस्तों आपको बताना होता है, आपको अपने कोडिंग से येस नो में सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। आप पर कोई एफआईआर है, उस कोडिंग है, और आप पर कोई मान लीजिए आपने कोई क्राइम किया है तो ये डिटेल उनके लिए है। आपको कुछ किया तो यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज आपको सिंपली सभी पे नो पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे सभी पे नो पे क्लिक कर देते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको ये प्रीव्यू दिखाया जाता है जो आपका passport बनकर आएगा, तो आप इसका प्रीव्यू देख सकते हैं। इसमें दोस्तों आप अपना जो स्पेलिंग है, उसकी नाम है, ठीक है, सारी जानकारी आप अच्छे से देख सकते हैं ताकि कोई गलती ना हो। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और उसके बाद सबसे पहले आपको proof of birth, proof of birth में आप क्या लगा रहे हैं, आपको अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लेना है। आप बर्थ सर्टिफिकेट लगा रहे हैं, आधार कार्ड लगा रहे हैं, या फिर अपने डीएमसी लगा रहे हैं जो मैट्रिक की है, ठीक है। तो सबसे बेस्ट तो यही है कि आप डीएमसी लगाएँ या फिर बर्थ सर्टिफिकेट लगा दीजिए। और उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है यहाँ पे एड्रेस प्रूफ का। तो एड्रेस प्रूफ में आप क्या लगा रहे हैं, आपके पास क्या एड्रेस प्रूफ है, तो आप अपनी अकॉर्डिंग जानकारी प्रोवाइड करेंगे। आधार कार्ड, वोटर कार्ड, ठीक है, आपको अपने अकॉर्डिंग इसमें चूज़ कर लेना है और वही दोस्तों आपको साथ लेकर जाना होगा। तो हम अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। और उसके बाद आपको अगर एसएमएस की सुविधा चाहते हैं तो आप यस पे क्लिक कर देंगे, अदरवाइज आप नो पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद आप यहाँ पे अपनी प्लेस का नेम लिखेंगे, ठीक है, अपनी सिटी का नेम लिखेंगे, I agree पे टिक करेंगे और ऑप्शन आता है हमारे सामने प्रीव्यू का, ठीक है। आप इस पर क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन का प्रीव्यू आपके सामने आ जाता है। जो भी आपने डिटेल फिलअप की होगी वो सारी आपके सामने आ जाती है। तो हमारी जो एप्लीकेशन है वो सेव हो चुकी है और उसके बाद हम यहाँ पे प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे, हमारे प्रीव्यू आ जाता है। तो इस प्रकार दोस्तों आप इसे प्रिंट निकाल के कस्टमर को दे सकते हैं और वो अच्छे से वेरीफाई कर सकता है। उसके बाद आप सिंपली पे एंड सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आपको रिडायरेक्ट कर देगा आपके वैलेट पे, जो आपका CSC का वैलेट होता है उस पर दोस्तों आपका 43 का यहाँ पे अमाउंट कटता है। अगर दोस्तों आप सिटीजन से अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे पे कुछ नहीं करना, आपको सिंपली यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो जाता है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऑनलाइन फ़ीस पे करनी होती है, ठीक है। तो अगर आप CSC V L हैं तो आपको 43 का एक्स्ट्रा चार्ज लगता है इसमें, वो आपको यहाँ पे पे करना होता है। तो अभी मैं यहाँ पे सिटीजन आईडी से लॉगिन कर लेता हूँ। तो लीजिए दोस्तों हम यहाँ पे सिटीजन आईडी से लॉगिन हो चुके हैं। उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट फॉर्म पे क्लिक कर देना है, हमारा जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो चुका है। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है पे एंड अपॉइंटमेंट का। तो आपका सेकंड ऑप्शन आता है प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट का। तो आपको ये रिसिप्ट जो है प्रिंट कर लेनी है, ठीक है। तो उसके बाद हम यहाँ पे फिर से होम पेज पे आएंगे। उसके बाद हम यहाँ पे सेव सबमिट एप्लीकेशन पे जाएंगे और हम इसे जो हमारी एप्लीकेशन है उसे सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद दोस्तों आप चाहें तो इसमें सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। तो वैसे इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, आपको साथ में लेकर जाने होते हैं। हम फिर पेमेंट अपॉइंटमेंट में आएंगे और उसके बाद पे शेड्यूल अपॉइंटमेंट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट कर लेनी है। तो आप ऑनलाइन वाला सेलेक्ट करेंगे, आप चाहें तो इस पर चलान भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इस पर आप टिक करेंगे, उसके बाद आप सिंपली नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे डिटेल दिखाई जाती है। उसके बाद आपको सिंपली फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी लोकेशन चूज़ कर लेनी है, ठीक है। आप कहाँ की अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं वो आपको ऑफिस यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है जहाँ की आप यहाँ पे अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं। जिस भी ऑफिस में आप विजिट करना चाहते हैं आप वही ऑफिस यहाँ पे चूज़ करेंगे। और उस, उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिलअप कर देना है। कैप्चा फिलअप करके आप जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बुक अपॉइंटमेंट का ऑप्शन आ जाता है। इसमें दोस्तों आपको डेट दिखाई जाती है, जो भी डेट अवेलेबल होती है, जो ग्रीन वाली डेट यहाँ पे शो होती है वही डेट अवेलेबल होती है, उसी डेट को आपको ऑफिस में विजिट करना होता है। तो आप जैसे ही आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे डेट सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको पे एंड बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक कर देना है और जो भी आपकी सरकारी फ़ीस है यहाँ पे जो शो होती है, जैसे पंद्रह सौ हमें यहाँ पे शो हो रहा है तो आपको वही फ़ीस यहाँ पे ऑनलाइन पे कर देनी है और जो उसकी रिसिप्ट आती है वो आपको साथ लेकर जानी होगी और जो आपकी यहाँ पे डेट मिलती है बुक अपॉइंटमेंट वाली उस रिसिप्ट को भी आपको साथ लेकर जाना है। जितने भी आपके डॉक्यूमेंट है वो सारे आपको साथ लेकर जो इसका आपने ऑफिस सेलेक्ट किया होगा उस ऑफिस में आपको विजिट करना होगा उसी डेट को, ठीक है। इस प्रकार से दोस्तों आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और उसके बाद ऑफिस में जाकर वेरिफिकेशन करवा कर करवा सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आपका जो passport है बाई पोस्ट आपके घर के पते पर सेंड कर दिया जाता है। तो इस प्रकार दोस्तों आप अपना passport ईजिली बना सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं जल्दी किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।